हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट चटपटे मसालेदार आलू की रेसिपी, जिसे आप eveningsnacks में भी बना सकते हैं और बच्चे बहुत शौक से खाएंगे। इसके लिए हमको बॉयल्ड आलू लेना है, बहुत सारी धनिया पत्ती, बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची और लहसुन जिसको एकदम बारीक कट करना है, और चिली फ्लेक्स, काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा चाट मसाला। सारे मसाले मैं आपको और एक बार बताऊंगी। इसके लिए सिंपल वाला ऑयल लेना है, एक बटर का क्यूब लेना है और थोड़ा सा चाट मसाला जरूर से लेना है। अब हम इसका तड़का लगाएंगे। ये आलू बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, जिसके लिए मैंने दो चम्मच ऑयल ले लिया है और एक क्यूब बटर का भी हम लेंगे, जिससे इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। बटर डालने से ये आलू में स्वाद सौ गुना बढ़ जाएगा। बहुत ही टेस्टी लगते हैं बटर डालने से ये आलू। तो बटर जब मेल्ट हो जाए तब हम इसमें जीरा डाल देंगे और हरी मिर्च और लहसुन को डाल देंगे, जिसको मैंने एकदम बारीक कट किया है। हरी मिर्ची और लहसुन का फ्लेवर भी इसमें बहुत ही बढ़िया आएगा, इसका स्वाद बहुत बढ़ाएगा। ये आलू खाने में इतने स्वादिष्ट लगते हैं, मैं आपको बता नहीं सकती। जिसे आप एक बार बनाएंगे तभी आप इसका स्वाद जान पाएंगे। तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। हरी मिर्ची और लहसुन को हम बटर में थोड़ा सा सौते करेंगे, एकदम डार्क नहीं करना है, हल्का हल्का सौते करना है। लहसुन का कलर भी चेंज नहीं होना चाहिए और लहसुन अच्छे से फ्राई भी हो जाना चाहिए। तो देखिए गोल्डन कलर का लहसुन हुआ है। उसके बाद हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। आलू को मैंने बॉईल करके रखा हुआ था, जिसका छिलका निकाल के इस तरीके से स्क्वायर पीस में कट कर लिया है। अब हम इसको अच्छे से पहले आलू को ही सौते करेंगे थोड़ी देर। आलू में लहसुन का और ये अच्छा टेस्ट आ जाए हरी मिर्ची का। इसके बाद हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। बहुत टेस्टी, बहुत मज़ेदार आलू ये लगते हैं। बच्चे इस आलू को बहुत ही शौक से खाते हैं। मैं इसको अक्सर बनाती रहती हूँ। तो ये देखिए आलू कितना बढ़िया से हमारा हल्का हल्का सिका गया है। इस तरीके से आलू को सेकेंगे ना तो आलू का टेस्ट जो है बहुत अच्छा आएगा। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये बॉयल्ड आलू है, बढ़िया से फ्राई जैसा ही टेस्ट आपको आएगा। तो लहसुन और हरी मिर्ची में आलू हमारे सौते हो गए हैं, बढ़िया सा कलर आ गया है आलू का। धीमी धीमी आंच पर इसको सेकते रहना है और चलाते रहना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। बहुत ही चटपटे मसालेदार आलू बनने वाले हैं। चाट मसाला, काली मिर्च पाउडर, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, जिससे इसका कलर बहुत ही लाजवाब उठकर आएगा। इसमें लाल मिर्ची की जगह पर मैंने कुटी हुई लाल मिर्च को ऐड किया है, या फिर आप चिली फ्लेक्स को भी ऐड कर सकते हैं।
अब आप देख सकते हैं कि ये आलू कितने लाजवाब दिख रहे हैं। तो धीमी आंच पर इसको मसाले के साथ हम फिर से सेकेंगे। आलू हमारे ऑलरेडी सेके हुए हैं, बिल्कुल aloo fry जैसा आपको टेस्ट आने वाला है। तो ये देखिए कितने टेस्टी और लाजवाब ये आलू लग रहे हैं। धीमी धीमी आंच पर इस आलू को सेकते रहें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बहुत सारी धनिया पत्ती, जो इसका बहुत ही स्वाद बढ़ाएगी। धनिया पत्ती तो वैसे भी हर चीज़ का स्वाद बढ़ा देती है और इस आलू में धनिया पत्ती बहुत ही टेस्टी लगती है। तो धनिया पत्ती को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। ये देखिए हमारे लाजवाब आलू बनकर रेडी हो गए हैं और कितने टेस्टी लग रहे हैं। आपको ये आलू देखकर मुंह में पानी ज़रूर आया होगा। एक बार ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट देकर ज़रूर बताएं कि आपने बनाए और आपको कैसे लगे। बहुत ही सिंपल तरीके से ये आलू बनने वाले बने हैं और बहुत ही टेस्टी, लाजवाब, मज़ेदार बने हैं। आप इस आलू को गर्मा गर्म पराठे के साथ, दाल चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं या फिर आप इसको eveningsnacks में भी खा सकते हैं। तो बहुत आसान तरीके से ये आलू बनकर रेडी हो गए हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट देकर ज़रूर बताइएगा। बहुत ही चटपटे मज़ेदार आलू आपको पसंद आने वाले हैं। आप इस रेसिपी को ट्राई करके कमेंट ज़रूर दीजिएगा, मुझे कमेंट का इंतज़ार रहता है। आपके छोटे-छोटे कमेंट भी मेरे लिए बहुत मायने रखते हैं। मैं आपके सारे कमेंट को बहुत ध्यान से पढ़ती हूँ। आप इस आलू से एक स्नैक्स और बना सकते हैं जिसे मैंने बनाया है, बहुत ही लाजवाब लगा है। तो आलू को मैंने थोड़ा सा स्मैश कर दिया और खाकरा ले लिया। अगर आपके घर खाकरा है और आपके पास पिज़्ज़ा सॉस है तो आप ये स्नैक्स भी बना सकते हैं इस आलू से। तो मैंने ये देखिए पिज़्ज़ा सॉस खाकरे पर लगा दिया है और ये देखिए स्मैश किया हुआ आलू भी हम इस पर स्प्रेड कर देंगे। बहुत लाजवाब, बहुत मज़ेदार स्नैक्स बन गया है। एक स्नैक्स से दूसरा स्नैक्स भी रेडी हो गया है। और इस पर हम बहुत सारी बारीक सेव डालेंगे खाकरे पर, जिससे इसका स्वाद बहुत बढ़ेगा। ये खाकरा इतना टेस्टी लगता है। अगर आपके घर में खाकरा है तो आप ये ज़रूर से बनाएं ये वाला स्नैक्स, क्योंकि आलू में भी इतने सारे फ्लेवर हैं और ये खाकरा भी इतना टेस्टी लगेगा। बच्चे बहुत खुश होकर ये खाकरा खाते हैं। मेरे बच्चे तो हमेशा चीज़ खाकरा ऑफर करते रहते हैं। और आज ये आलू बनाए तो मैंने ये खाकरा भी बना लिया और इस पर हमने टमाटर सॉस को भी लगा दिया है। तो आप देख सकते हैं कि कितना लाजवाब खाकरा हमारा बनकर रेडी हो गया है। तो एक स्नैक्स से दूसरा स्नैक्स रेडी हो गया है। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। और आप इस आलू को थेपला में भी बना सकते हैं। थेपला की रेसिपी मेरे चैनल पर आ चुकी है।